नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 16 प्रतिशत बारिश, धान की खेती पर संकट। Jharkhand में मानसून के बेरुखी से धान की खेती पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। बता दें, धान की रोपनी शुरू तो हो गई है, लेकिन मानसून की बारिश की कमी के कारण रोपनी की रफ्तार थम गई है। बता दें, पिछले साल करीब सत्रह पॉइंट छः चार लाख हेक्टेयर में धान की खेती हुई थी। इस साल 18 लाख हेक्टेयर में धान लगाने का लक्ष्य है, लेकिन मानसून में कम बारिश होने के कारण सभी जिलों में धान की रोपनी शुरू नहीं हुई है। सामान्य की तुलना में राज्य 4 जुलाई तक महज भर पंद्रह पॉइंट सात तीन प्रतिशत बारिश हुई है। इसका असर धान की रोपनी पर दिख रहा है। राज्य में अभी तक महज छप्पन हज़ार चार सौ नौ हेक्टेयर में ही धान की रोपनी हो सकी है। यह लक्ष्य के विरुद्ध तीन प्रतिशत ही है। बता दें, बीते साल 14 जुलाई तक राज्य में दो पॉइंट नौ तीन लाख हेक्टेयर में धान की फसल लग गई थी। कृषि विशेषज्ञों के अनुसार अभी 10 अगस्त तक धान की रोपनी की जाएगी। Jharkhand में 11 जुलाई तक बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग की माने तो हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना है। राज्य में अगले पाँच दिनों के दौरान अधिकतम तापमान में कोई बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। वहीं बुधवार 6 जुलाई को बारिश की संभावना है। मेघ गर्जन के साथ साथ वज्रपात की भी आशंका है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, Jharkhand में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश 11 जुलाई तक बारिश के आसार हैं। CM Hemant ने सौर ऊर्जा नीति 2022 का किया लोकार्पण। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सौर ऊर्जा नीति 2022 का लोकार्पण करते हुए कहा कि सोलर सिटी के रूप में गिरिडीह को विकसित किया जाएगा। शहरी क्षेत्र के अलावा ग्रामीण स्तर पर भी बेहतर प्रचार प्रसार कर बड़ी उपलब्धि हासिल की जाएगी। सीएम ने कहा कि उन्हें यकीन है कि गिरिडीह सोलर ऊर्जा उत्पादन में उदाहरण पेश करेगा। Jharkhand सरकार ने सौर ऊर्जा की ओर बढ़ने का संकल्प लिया है। अक्षय ऊर्जा की यहाँ अपार संभावनाएँ हैं। उन्हें आशा है कि सौर ऊर्जा के क्षेत्र में काम करने वाले निवेशकों को यह नीति पसंद आएगी। झारखंड स्टेट ओलंपियाड परीक्षा 18 जुलाई से। झारखंड स्टेट ओलंपियाड 18 से 20 जुलाई तक होगी। परीक्षा दोनों पालियों में ली जाएगी। जेसीईआरटी Ranchi के निदेशक किरण कुमारी पासी के निर्देश मिलने के बाद जिले में इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। पत्र में कहा गया है कि जिन केंद्रों पर मैट्रिक व इंटर की परीक्षा हुई थी, वहीं पर झारखंड स्टेट ओलंपियाड भी होगा। निर्देश दिया गया है कि परीक्षा केंद्र पर सीसीटीवी, छात्रों की संख्या के अनुरूप पर्याप्त संख्या में बेंच, डेस्क, बिजली, पानी व शौचालय की व्यवस्था होनी चाहिए।
Jharkhand सरकार को केंद्रीय सचिव की चेतावनी, नहीं मिलेगा पैसा। अगर Jharkhand सरकार समय पर योजनाओं को पूरा नहीं करेगी तो केंद्र सरकार राशि नहीं देगी। ऐसे में बड़ी संख्या में सड़क और पुल का काम पूरा करने के लिए राज्य सरकार को अपनी राशि खर्च करनी होगी। बता दें, केंद्र सरकार पीएम ग्राम सड़क योजना वन और आरसीपीएलडब्ल्यू की इस योजनाओं से अपना हाथ खींच लेगी। राज्य को केवल पीएमजीएसवाई वन की योजनाओं को ही पूरा करने में बड़ी राशि खर्च करनी होगी। अभी केंद्र 60 प्रतिशत और राज्य सरकार 40 प्रतिशत राशि योजनाओं के लिए दे रही है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा ने बातचीत में बताया कि आरसीपीएलडब्ल्यूई की योजना मार्च 2023 तक पूरी करनी होगी। इसके लिए यह समय निर्धारित है। पीएम मोदी को पाँच वैदिक पंडित कराएँगे पूजा अर्चना। पीएम नरेंद्र मोदी को सरदार पंडा गुलाबनंद ओझा समेत पाँच वैदिक पंडित देवघर बाबा मंदिर में पूजा कराएँगे। इसमें पीएम के पुश्तैनी पंडा व स्टेट पुरोहित भी शामिल रहेंगे। बता दें, पूजा अर्चना के बाद माता तारा मंदिर के ठीक सामने पीएम को आशीर्वाद दिया जाएगा। गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने रविवार देर रात पूर्व मंत्री के एन झा के साथ बाबा बैद्यनाथ मंदिर का निरीक्षण किया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बाबा मंदिर में पूजा अर्चना व उनके आगमन को लेकर कई तैयारियाँ की गई है। Jharkhand की आर्थिक स्थिति खराब, छियानवे हजार चार सौ छः करोड़ कर्ज। भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से राज्यों की वित्तीय स्थितियों को लेकर जारी एक रिपोर्ट में Jharkhand देश के बड़े कर्जदार राज्यों में शामिल है। रिपोर्ट में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, केरल, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, Jharkhand आदि राज्यों में खर्च को विभिन्न स्रोतों से कर्ज लेकर बढ़ाया जाता रहा। इससे इन प्रदेशों की आर्थिक हालात लगातार खराब हो रही है। चिन्हित किए गए राज्यों को विभिन्न स्रोतों से प्राप्त आमदनी का एक बड़ा हिस्सा कर्ज के एवज में ब्याज चुकाने में खर्च हो रहा है। इसके अलावा कर्मियों के पेंशन का भी भार है। बता दें, Jharkhand का कर्ज छियानवे हजार चार सौ छः करोड़ रुपए है। सहारा इंडिया पर एक लाख रुपए जुर्माना। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस गौतम चौधरी की अदालत ने धनबाद के रंगुनी मौजा के पचासी एकड़ जमीन पर सहारा इंडिया के दावे को खारिज कर दिया है। अदालत ने मामले को अवैध तरीके से लंबित रखने के लिए सहारा इंडिया पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। साथ ही अदालत ने राज्य सरकार के भी उस जमीन पर दावे को खारिज करते हुए कहा है कि उक्त जमीन प्रार्थी पाल ब्रदर्स की है। उक्त जमीन पर अशरीफ अस्पताल बन गया है। सरकार ने वर्ष 2019 में 11 एकड़ जमीन अस्पताल की दी थी। अदालत ने अस्पताल को यह छूट देते हुए कहा है कि वह राज्य सरकार से क्षतिपूर्ति मांग सकते हैं। इस मामले में अदालत ने पूर्व में अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था।
जेसीईआरटी में मास्टर ट्रेनर शिक्षकों की चल रही ट्रेनिंग। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद में शिक्षकों की ट्रेनिंग चल रही है। सभी 24 जिलों के 50 शिक्षकों को मास्टर ट्रेनर के रूप में प्रशिक्षित किया जा रहा है। बता दें, ये मास्टर ट्रेनर जिलों में शिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे। सात जुलाई तक चलने वाले इस प्रशिक्षण में यंग लाइफ इंडिया की टीम प्रशिक्षित कर रही है। इसमें स्कूली बच्चों के जीवन कौशल के बारे में शिक्षकों को बताया जा रहा है। ये शिक्षक अपने अपने जिलों के शिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे। इसके बाद ये शिक्षक स्कूली बच्चों को इस बारे में बताएँगे। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के गुणवत्ता शिक्षा प्रभारी अभिनव कुमार ने कहा है कि आने वाले समय को देखते हुए शिक्षकों, बच्चों और समाज को नए सिरे से परिभाषित करने की आवश्यकता है। Jharkhand में सौर ऊर्जा से दो रुपये तक सस्ती बिजली मिलेगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को Jharkhand की सौर ऊर्जा नीति 2022 का लोकार्पण किया। राज्य सरकार ने अगले पाँच सालों में सौर ऊर्जा से 4000 मेगावाट बिजली उत्पादन का लक्ष्य तय किया है। सौर ऊर्जा से राज्य के लोगों को दो से अढ़ाई रुपये प्रति यूनिट बिजली मिल सकेगी। अभी चार से पाँच रुपये प्रति यूनिट बिजली मिलती है। बता दें, गिरिडीह को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। श्रावणी मेले में असामाजिक तत्वों पर नजर रखने को लेकर अलर्ट। देवघर में होने वाले श्रावणी मेले को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। देवघर में 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा होना है। इसके बाद 14 जुलाई से दो सालों के बाद श्रावणी मेले का आयोजन होना है। बता दें, राज्य पुलिस मुख्यालय ने प्रधानमंत्री दौरे और श्रावणी मेले के आयोजन को लेकर बड़ी तैयारी की है। गुरुवार को सुरक्षा संबंधित पूरी तैयारी कर ली जाएगी। Jharkhand के सभी मुखिया को खेती पर दिया गया ऑनलाइन प्रशिक्षण। Jharkhand के नवनिर्वाचित ग्राम पंचायत के मुखियाओं को प्राकृतिक खेती के ऊपर ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया गया। प्रशिक्षण कार्यक्रम की शुरुआत 4 जुलाई से प्रारंभ हुई। पहले दिन 13 जिला के 26 प्रखंडों के मुखिया को प्रशिक्षण दिया गया। बता दें, प्रशिक्षण समेत Jharkhand व एनसीएनएफ की Jharkhand इकाई ने संयुक्त रूप से की। इसमें रांची, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम, पाकुड़, गिरिडीह, गोड्डा, देवघर, पलामू, गुमला, dumka, हजारीबाग के 26 प्रखंडों के मुखिया शामिल हुए। रांची बाल संप्रेक्षण गृह के बंदी भेजे जाएँगे सिमडेगा। रांची के बाल संप्रेक्षण गृह में बंद 16 से 18 वर्ष के बंदियों को सिमडेगा के संप्रेक्षण गृह में रखा जाएगा। महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग द्वारा जारी अधिसूचना में कहा गया है कि रांची जिले में प्लेस ऑफ सेफ्टी की आधारभूत संरचना तैयार होने तक यहां के बंदियों के लिए सिमडेगा के बाल संप्रेक्षण गृह को प्लेस ऑफ सेफ्टी बनाया गया है। रांची बाल संप्रेक्षण गृह में 120 कैदी हैं। इनमें 40 की उम्र 16 से 18 या इससे अधिक हैं।
Jharkhand की आंगनबाड़ी सेविकाओं ने दिया धरना। नौ सूत्री मांगों को लेकर मंगलवार को पूरे राज्य से आई हजारों की संख्या में आंगनबाड़ी कर्मियों ने धरना दिया। आयोजन राजभवन के समीप Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन ने किया। इस दौरान अपनी मांगों के समर्थन में आंगनबाड़ी कर्मियों ने नारेबाजी और लंबित मांग पूरी नहीं होने को लेकर सरकार के खिलाफ नाराजगी जताई। यूनियन की प्रदेश अध्यक्ष वीना सिन्हा ने कहा कि वर्ष 2016 से Jharkhand प्रदेश आंगनबाड़ी वर्कर्स यूनियन की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका अपनी लंबित नौ सूत्री मांगों को लेकर सरकार के समक्ष आंदोलन कर रही है। लोहरदगा में मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सहायता योजना की बैठक। लोहरदगा उपायुक्त डॉक्टर वाघमारे प्रसाद कृष्ण की अध्यक्षता में मुख्यमंत्री स्वास्थ्य सहायता योजना की बैठक समाहरणालय सभागार में आयोजित हुई। बैठक में अनुसूचित जनजाति के नौ मामलों में दस हजार रुपये व एक मामले में पच्चीस हजार रुपये, वहीं पिछड़ी जाति के आठ मामलों में दस हजार और चार मामलों में पच्चीस हजार रुपये की राशि योजना अंतर्गत विभागीय संकल्प के आलोक में दिए जाने की स्वीकृति समिति द्वारा प्रदान की गई। पूजा सिंघल समेत छह लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल। मनरेगा घोटाला मामले में ईडी की विशेष अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान विशेष अदालत में ईडी ने चार्जशीट सौंपा। ईडी की ओर से आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल समेत छह लोगों के खिलाफ चार्जशीट सौंपा गया। ईडी की विशेष अदालत में सौंपे गए चार्जशीट में आरोपियों के काले कारनामे की पूरी कहानी है। बता दें, ईडी ने मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 6 मई को Jharkhand में पूजा सिंघल के 20 से अधिक ठिकानों पर छापेमारी की थी। चौवालीस बीएड कॉलेजों ने नहीं जमा की performance appraisal report. National council for teachers education की ओर से अनिवार्य करने के बावजूद Jharkhand के 136 में से चौवालीस बीएड कॉलेजों ने वर्ष 2020-21 का परफॉर्मेंस अप्रेजल रिपोर्ट जमा नहीं किया। एनसीटीई ने इसे गंभीरता से लिया है। एनसीटीई की ओर से शीघ्र इन कॉलेजों को नोटिस जारी किया जा रहा है। रिपोर्ट में सभी कॉलेजों को संस्थान की जमीन, आधारभूत संरचना, शिक्षक कर्मचारी नियुक्ति, विद्यार्थियों के नामांकन की स्थिति, शुल्क संबद्धता, रिजल्ट आदि की जानकारी देनी थी। Jharkhand में 4.4 लाख से अधिक बार हुआ वज्रपात, अड़सठ प्रतिशत जनजातीय की मृत्यु। राज्य में वज्रपात या बिजली गिरने से मरने वाले लोगों में करीब अड़सठ फीसदी जनजातीय आबादी होती है, जबकि मात्र बत्तीस फीसदी ही गैर जनजातीय की मौत होती है। Jharkhand में हर साल वज्रपात से करीब 350 लोगों की मौत होती है। सीआरओपीसी और भारत सरकार के मौसम विज्ञान विभाग की वार्षिक रिपोर्ट में इस बात का जिक्र है। रिपोर्ट बताती है कि वज्रपात के मामले में Jharkhand सबसे अधिक खतरे वाला राज्य में से एक है। यहाँ 2021-22 में 4.4 लाख से अधिक बार बिजली गर्जन या वज्रपात हुआ था।
राज्य में एयर क्वालिटी में सुधार होने से रांची के लोगों की 5.4 साल बढ़ेगी उम्र। Jharkhand में एयर क्वालिटी में सुधार कर जीवन प्रत्याशा में बढ़ोतरी की जा सकती है। ऐसा किसी गिने चुने जिले में नहीं बल्कि 24 जिलों में किया जा सकता है। इसके लिए एयर क्वालिटी इंडेक्स को पीएम 2.5 से कम रखना होगा। ऐसा शिकागो की एनर्जी पॉलिसी इंस्टीट्यूट की स्टडी रिपोर्ट कर रही है। अगर एयर क्वालिटी को तय मानक पर रखा जाए तो धनबाद के लोगों की जीवन प्रत्याशा 6.8 साल और रांची के लोगों की जीवन 5.4 साल बढ़ाई जा सकती है। यह राज्य और यहाँ के लोगों के लिए भी सही है। स्टेन स्वामी की मौत की न्यायिक जांच की मांग को लेकर न्याय मार्च। फादर स्टेन स्वामी न्याय मोर्चा द्वारा मंगलवार को शहीद चौक से राजभवन तक न्याय मार्च निकाला गया। इसके जरिए फादर स्टेन स्वामी की मौत की न्यायिक जांच की मांग की गई। इस दौरान यूएपीए कानून को वापस करने की भी मांग की गई। ज्ञात हो कि मंगलवार के दिन फादर स्टेन स्वामी की मौत हो गई थी। वे मौत से पहले लंबे समय से बीमार चल रहे थे। स्टेन स्वामी की पुण्यतिथि पर CM Hemant सोरेन ने भी उन्हें श्रद्धांजलि दी। जनता का काम नहीं करने वाले अधिकारी होंगे दंडित, CM Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जनता हक के साथ बीडीओ ऑफिस सहित अन्य कार्यालय जाए, पेंशन सहित अन्य कार्य के लिए आवेदन दे। अगर कोई अधिकारी काम नहीं करेंगे तो उन्हें निश्चित रूप से दंडित किया जाएगा। बता दें, धनबाद शहर को ट्रैफिक जाम से मुक्ति दिलाई जाएगी। सीएम सोमवार को धनबाद में जिला प्रशासन के कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि संबोधित कर रहे थे। रांची हिंसा, पुलिस जांच में कंफर्म, उपद्रव में उत्तर प्रदेश का कनेक्शन। रांची के मेन रोड में 10 जून को जुमे की नमाज के बाद उपद्रव, पत्थरबाजी व गोलीबारी मामले में चल रही जांच। पुलिस के अनुसंधान व राज्य सरकार की दो सदस्यीय उच्च स्तरीय जांच में भी उत्तर प्रदेश का कनेक्शन सामने आ चुका है। बता दें, घटना के दिन ही सबसे पहले इस बात का खुलासा कर दिया गया था कि पूरी घटना के पीछे उत्तर प्रदेश से आए कुछ लोगों की भूमिका है। Jharkhand में लगातार बढ़ रहे कोरोना केस। Jharkhand में धीमी रफ्तार से ही सही कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। हाल के दिनों में लगातार औसतन 50 संक्रमितों की पहचान हो रही है। इससे Jharkhand में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 344 हो गई है। राज्य के 24 जिलों में छह ही ऐसे जिले हैं जहां अभी कोई एक्टिव केस नहीं है। इनमें सिमडेगा, साहेबगंज, लोहरदगा, गढ़वा तथा dumka जिला शामिल हैं। बाकी सभी जिलों में कोई न कोई संक्रमित है।
शिक्षा मंत्री से मिले विधायक भानु। भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से मंगलवार को रांची में उनके आवास पर मिलकर गढ़वा प्रखंड के उत्क्रमित मध्य विद्यालय कोरवाडी में प्रार्थना को लेकर छपी खबर को संज्ञान में लेने का अनुरोध किया। बता दें, विधायक ने शिक्षा मंत्री से कहा है कि यह एक स्कूल का विषय मात्र नहीं है, बल्कि समाज के लिए यह चिंता का विषय है। मंत्री ने भानु प्रताप शाही को बताया कि उनके द्वारा गढ़वा उपायुक्त एवं एसपी को इसका संज्ञान में लेकर जांच करने का निर्देश दिया गया है। इस दौरान भानु प्रताप शाही ने भवनाथपुर विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न विद्यालय को उच्च विद्यालय में उत्क्रमण करने का भी पत्र दिया। खूंटी एसडीएम आईएएस सैयद रियाज के खिलाफ यौन शोषण का मामला दर्ज। Jharkhand के खूंटी जिले के अनुमंडल पदाधिकारी आईएएस सैयद रियाज अहमद के विरुद्ध यौन शोषण का मामला दर्ज कराया गया है। यह मामला खूंटी थाने में दर्ज कराया गया है। मामला 2 जुलाई का बताया जा रहा है। इस मामले में खूंटी एसपी अमन कुमार ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि आरोपी एसडीएम को हिरासत में ले लिया गया है। बता दें, भारतीय प्रशासनिक सेवा 2018 के खूंटी के अनुमंडल पदाधिकारी सैयद रियाज अहमद के खिलाफ ग्रामीण विकास के क्षेत्र इंटर्नशिप करने आई हिमाचल प्रदेश की एक छात्रा ने यौन शोषण का आरोप लगाते हुए खूंटी थाना में एक प्राथमिकी दर्ज कराई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।